नमस्कार, जय हिंद। रोज सुबह छह बजे और शाम को छह बजे आपको दो यहाँ पर प्रैक्टिस सेट मिलते हैं gk के। पचास सौ क्वेश्चन होते हैं उसमें, तो रोज लगाइए, अच्छे से सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आते हैं। करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट, सभी मिलकर लाइक कर दीजिए। पहला क्वेश्चन देखिए, पोताला महल का क्या महत्व है? तो पोताला महल ये फेमस है, क्यों फेमस है? तो ये जो है दलाई लामा जो है उनका सर्दियों के समय का पुराना आश्रय स्थल है। Dalai Lama option number D इनका रहने का स्थान है। जीरो माइलस्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरों को मापने के लिए करते थे। यह कहां पर था? तो जीरो माइलस्टोन ये आपका नागपुर में ब्रिटिशर्स द्वारा बनाया गया था। Option number C Nagpur right answer है। 1505 में भारत में पहले पुर्तगाली वायसराय द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? तो पहले पुर्तगाली वायसराय के द्वारा 1505 में सेंट एंजेलो फोर्ट का निर्माण कराया गया था। पुर्तगालियों के द्वारा बनवाया गया यह फोर्ट है, किला है, क्या नाम है? Saint Angelo fort. Qutub Minar जो दुनिया की सबसे ऊंची ईंटों की इमारत है, इसका निर्माण ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत के संस्थापक ने कराया था। किसके आदेशों के तहत कुतुब मीनार बना था? तो कुतुब मीनार का निर्माण कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कुतुबुद्दीन ऐबक प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जलियांवाला बाग नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में ओ डायर को किसने मारा था? तो लंदन में ओ डायर को सरदार उधम सिंह जी ने मारा था। Option number B Sardar Udham Singh ji right answer है। निम्नलिखित में से कौन सी धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों रूप से प्रसिद्ध ऐतिहासिक इमारत <clears throat> उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी स्तर में, फतेहपुर सीकरी शहर में नहीं है? तो देखो, फतेहपुर सीकरी शहर में आपका बुलंद दरवाजा है, सलीम चिश्ती की दरगाह है और दीवानी खास। ऊपर के जो तीनों हैं ये फतेहपुर सीकरी में है। कुतुब शाही मकबरे ये फतेहपुर सीकरी में नहीं है, कुतुब शाही मकबरे। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। खुदाई खिदमतगार आंदोलन का संस्थापक कौन था और उसने उन्नीस सौ सैंतालीस में दृढ़ता से भारत और पाकिस्तान के विभाजन का विरोध भी किया था? तो खुदाई खिदमतगार आंदोलन का संस्थापक यहां पर राइट आंसर हो जाएगा Khan Abdul Ghaffar Khan. Option number C Khan Abdul Ghaffar Khan ji right answer है। भूटान पर कूच बिहार के एक राजा संगलदीप द्वारा शासन या नियंत्रण कब किया गया था? तो भूटान पर कूच और वहां पर शासन और नियंत्रण किया था, एक बिहार के राजा थे। सन था आपका सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास। ऑप्शन नंबर ए सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास। भारत की स्वतंत्रता से पहले सबसे बड़ा सामंती राज्य कौन था, कौन सा था? तो स्वतंत्रता के पहले हैदराबाद सबसे बड़ा सामंती राज्य था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने हिंद धर्म के कई अनुष्ठानों के खिलाफ प्रचार किया, जैसे कि मूर्ति पूजा, जन्म से जाति, पशु बलि और वेदों को पढ़ने के लिए महिलाओं पर प्रतिबंध? तो इन सभी के लिए खिलाफ प्रचार किया था आपका स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। Option number B Swami Dayanand Saraswati ji प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर है। लाल बलुआ पत्थर का कौन सा प्रसिद्ध किला मुगल शासकों के शाही शहर को घेरता है, जिसमें जहांगीर महल, खास महल, दीवाने खास और दो खूबसूरत मस्जिदें हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका आगरा का किला। आगरा का किला जो है इसके अंदर है आपका जहांगीर महल, खास महल, दीवाने खास और दो खूबसूरत मस्जिद। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आगरा फोर्ट, कोर्ट लिखा है, आगरा फोर्ट कर लेना, आगरे का किला। इनमें से कौन सा आंदोलन लाल बाल पाल द्वारा शुरू किया गया था? तो लाल बाल पाल के द्वारा स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, स्वदेशी आंदोलन को लाल बाल पाल के द्वारा स्टार्ट किया गया था। Option number D right answer है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे आपके Badruddin Tyabji. Option number C, Badruddin Tyabji राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे। महाराजा सवाई जय सिंह द्वारा निर्मित जंतर मंतर क्या है? तो जो जंतर मंतर बनवाया था जय सिंह, सवाई जय सिंह ने, ये खगोलीय वेधशाला है, एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी, खगोलीय वेधशाला। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। पाकिस्तान में सिंधु नदी को किस उर्दू नाम से संबोधित किया जाता है? तो पाकिस्तान में जो सिंधु नदी है उसको दरियाए सिंध कहा जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, दरियाए सिंध कहा जाता है सिंधु नदी को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। भारतीय कांग्रेस का पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो भारतीय कांग्रेस का सबसे पहला सम्मेलन ये मुंबई में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी, मुंबई में कांग्रेस का सबसे पहला सम्मेलन हुआ था। Azad Hind Fauj, Indian National Army INA का गठन कब हुआ था? तो आईएनए का गठन हुआ था 1942 में। आजाद हिंद फौज का गठन 1942। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। विजयनगर साम्राज्य पर सबसे पहले किस राजवंश का शासन रहा था? तो सबसे पहले संगम राजवंश का शासन विजयनगर साम्राज्य पर रहा था। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप क्वेश्चन देख ही रहे हैं, ये जो क्वेश्चन है ना ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं और आपके लिए मैंने एक पीडीएफ तैयार की है। ये जो क्वेश्चन है ये आपको मिल जाएंगे, आप सभी को ये क्वेश्चन मिल सकते हैं। जो जो भी खरीदना चाहता है, दस हज़ार क्वेश्चन है, जिसकी क्षमता है खरीदने की वो ये दस हज़ार क्वेश्चन खरीद सकता है। पीडीएफ आपको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी और ये तीन सौ रुपये की पीडीएफ है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहे हैं तो सबको निन्यानवे रुपये में मिल रही है। नाइन्टी नाइन निन्यानवे रुपये में आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर पेमेंट करके ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। व्हाट्सएप पर आपको पीडीएफ भेज दी जाएगी। जिस जिसकी क्षमता है, जो जो खरीद सकता है जरूर ले ले। दस हज़ार क्वेश्चन आपको एक साथ पूरे मिल जाएंगे जो हम पढ़ा रहे हैं, जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन तीस साल से एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। तो नीचे दिए नंबर पर संपर्क कर लेना। भारत में पुर्तगाली शासक की आधारशिला किसने रखी थी? पुर्तगाली शासन की आधारशिला ये रखी थी अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने। Option number D.
पुर्तगाली शासन की आधारशिला अल्फांसो डी अल्बुकर्क। डैश का फौजदार नियुक्त होने के पश्चात हैदर अली ने अपनी स्थिति को सुदृढ़ किया। तो हैदर अली ने डिंडीगुल का फौजदार होने के पश्चात अपनी स्थिति को सुदृढ़ किया। ऑप्शन नंबर बी डिंडीगुल का फौजदार था हैदर अली। इनमें से किनके बारे में नरम दलीय पद का प्रयोग नहीं किया सकता? तो भैया विपिन चंद्र पाल जी ये नरम दल के नहीं, ये गरम दल के थे। विपिन चंद्र पाल ये गरम दल के थे, नरम दल के नहीं थे, याद रखना। ब्रिटिश शासन के अंतर्गत गरीबी और अर्थव्यवस्था पर दादा भाई नौरोजी ने किस पुस्तक को लिखा था? तो दादा भाई नौरोजी की बहुत फेमस पुस्तक है, एग्जाम में पचासों बार पूछी जा चुकी है, poverty and un British rule in India. Option number C यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए उसमें से आपका निजाम शाही अहमदनगर बिल्कुल सही है, आदिल शाही बीजापुर सही है, बरीद शाही बिरार ये गलत है, और कुतुब शाही गोलकुंडा भी सही है। बरीद शाही बिरार ये आपका ऑप्शन नंबर सी जोड़ा गलत है, बाकी तीनों जोड़े सही हैं आपके। निम्नलिखित में से किस शासक के द्वारा प्रत्येक पांच वर्ष में प्रयाग में एक धार्मिक सभा का आयोजन किया जाता था? तो प्रत्येक पांच वर्ष में प्रयाग में राजा हर्षवर्धन के द्वारा एक धार्मिक सभा का आयोजन किया जाता था। ऑप्शन नंबर डी राजा हर्षवर्धन राइट आंसर है। कृष्णदेव राय के दरबार के अष्ट दिग्गज में कौन शामिल थे? तो कृष्णदेव दर, <clears throat> कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज थे, उनमें उनके आठ महान कवि थे। उनके दरबार में जो कवि थे आठ, उनको अष्ट दिग्गज कहा जाता था। ऑप्शन नंबर ए। बुद्ध को क्या मान्य नहीं था? भूमि पूजन, मृत्यु पश्चात अस्तित्व या बलि। तो भूमि मूर्ति पूजन, माफ कीजिएगा, तो मूर्ति पूजन और बलि ये जो दोनों थी ये बुद्ध को मान्य नहीं थी। ना मूर्ति पूजा को मानते थे ना बलि को मानते थे। तो एक और तीन सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। प्राचीन कालीन शासन कला एवं राज्य व्यवस्था का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो प्राचीन कालीन शासन कला एवं राज्य व्यवस्था का उल्लेख अर्थशास्त्र में मिलता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी अर्थशास्त्र राइट आंसर है। निम्नलिखित में से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में कौन सा युद्ध हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। तो यहां पर ऑप्शन नंबर बी तराइन का द्वितीय युद्ध ये ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में आपका हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। पल्लवों की राजधानी किस शहर में थी? तो जो पल्लव थे उनकी राजधानी थी कांचीपुरम। ऑप्शन नंबर बी पल्लवों की राजधानी थी कांचीपुरम। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। बंगाल विभाजन किस वर्ष में हुआ था? तो बंगाल का विभाजन जो हुआ था ये 1905 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी राइट आंसर है। किस शताब्दी में अशोक का साम्राज्य था? तो अशोक का साम्राज्य था आपका ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में। ऑप्शन नंबर बी ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में अशोक का साम्राज्य था।
भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत पर किस राजवंश का शासन था? तो दिल्ली सल्तनत पर आपका तुगलक वंश का शासन था। ऑप्शन नंबर बी, तुगलक वंश का शासन था दिल्ली सल्तनत पर। बहमनी साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने की थी। Option number D, Alauddin Hasan Bahman Shah ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की थी। जय हिंद का नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो जय हिंद का नारा एस सी बोस, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिया गया था। Option number C Subhash Chandra Bose प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किसे भारत के लोह पुरुष के रूप में जाना जाता है? तो भारत का लोह पुरुष कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को। Option number C Sardar Vallabh Bhai Patel ji को भारत का लोह पुरुष कहा जाता है। किसे भारत के ग्रांड ओल्ड मैन के रूप में जाना जाता है? तो भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। ऑप्शन नंबर ए दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन डैश की प्रतिक्रिया स्वरूप शुरू हुआ था। तो भारत छोड़ो आंदोलन क्रिस्प प्रस्ताव की प्रतिक्रिया स्वरूप स्टार्ट हुआ था। ऑप्शन नंबर बी क्रिस्प प्रस्ताव राइट आंसर है प्रश्न के लिए। लॉर्ड मैकाले संबंधित है किससे? तो लॉर्ड मैकाले ये अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर सी अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित है लॉर्ड मैकाले। धनवंतरी का नाम जुड़ा है इनमें से किससे? तो धनवंतरी ये भारतीय औषधियों से जुड़े हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए भारतीय औषधियों से इनका धनवंतरी का नाम जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में से किस रचना के लिए रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी को नोबेल पुरस्कार मिला था गीतांजलि की रचना के लिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, गीतांजलि की रचना के लिए रविंद्रनाथ टैगोर जी को नोबेल पुरस्कार मिला था। सिराजुद्दौला की हार डैश के युद्ध में हुई थी। तो सिराजुद्दौला की जो हार हुई थी ये प्लासी के युद्ध में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी प्लासी का युद्ध राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना सबसे पहला प्रवचन दिया था सारनाथ में। ऑप्शन नंबर बी सारनाथ में सबसे पहला प्रवचन दिया था। शक युद्ध आरंभ हुआ था कब? तो शक युद्ध जो आरंभ हुआ था, शक युद्ध ये सन 78 ईस्वी में आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर डी अठहत्तर ईस्वी में शक युद्ध आरंभ हुआ था। प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। Option number A Harshavardhana right answer है। इंडिका के लेखक कौन है? तो इंडिका के लेखक हैं आपके Megasthenes. Option number B Megasthenes ने इंडिका लिखी है, इंडिका नामक जो है रचना मेगस्थनीज की है। इंडिका किसने लिखी? Same question Megasthenes, option number D यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो पुरी के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण कराया था अनंत वर्मन चोडगंग ने। Option number A Anant Varman Chodaganga right answer है। गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक था आपका कुतुबुद्दीन ऐबक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी कुतुबुद्दीन ऐबक ये गुलाम वंश का संस्थापक था, राइट आंसर है। दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो दिल्ली के अंदर जामा मस्जिद जो है इसका निर्माण कराया था शाहजहां ने। ऑप्शन नंबर सी शाहजहां ने जामा मस्जिद का निर्माण कराया था।
ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? ईस्ट इंडिया कंपनी, इसकी स्थापना के समय भारत का शासक था अकबर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी अकबर जो है भारत का शासक था ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय। सन अठारह ईस्वी के विद्रोह में किसने भाग नहीं लिया? तो सन अठारह ईस्वी के विद्रोह में लक्ष्मीबाई, नाना साहिब और तात्या टोपे ने भाग लिया था। भगत सिंह जी के द्वारा भाग नहीं लिया गया था। Option number B, Bhagat Singh ji के द्वारा अठारह की क्रांति में भाग नहीं लिया गया था। The servant of Indian Indian society के संस्थापक कौन थे? तो the servant of Indian society के संस्थापक थे जी के गोखले जी, गोपाल कृष्ण गोखले जी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। दिल्ली को किस वर्ष भारत की राजधानी बनाया गया था? तो दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया था 1911 ईस्वी की बात है। ऑप्शन नंबर बी 1911 ईस्वी राइट आंसर है। चौरी चौरा घटना के कारण किस आंदोलन को अचानक रोकना पड़ गया था? तो चौरी चौरा घटना के कारण अचानक असहयोग आंदोलन को रोकना पड़ गया था। ऑप्शन नंबर सी असहयोग आंदोलन को अचानक चौरी चौरा घटना के बाद रोकना पड़ गया था। निम्न में से किस आंदोलन में गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल को शस्त्र की तरह प्रयोग किया था? तो गांधी जी ने भूख हड़ताल को शस्त्र की तरह अहमदाबाद हड़ताल में प्रयोग किया था। 1918 की बात है। ऑप्शन नंबर ए अहमदाबाद हड़ताल 1918। तीन आई एन ए जवानों की प्रसिद्ध सुनवाई के समय वकील कौन था? तो आईएनए जवानों की प्रसिद्ध सुनवाई के समय जो वकील थे वो थे Bhula Bhai Desai. Option number A Bhula Bhai Desai right answer है। किस वर्ष में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन ईसा उन्नीस सौ, ईसा शताब्दी 1942 में आरंभ किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय लॉर्ड डफरिन भारत के गवर्नर जनरल थे। Option number C Lord Dufferin right answer है। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? तो वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह की जो महिलाएँ शामिल थी उसमें, उस सत्याग्रह में जो महिलाएँ शामिल थी उन्होंने दी थी। भारत के, भारत में संपूर्ण क्रांति के पक्षधर का नाम बताइए। तो भारत के अंदर संपूर्ण क्रांति के जो पक्षधर थे वो थे आपके Jayaprakash Narayan ji. Option number A Jayaprakash Narayan ji संपूर्ण क्रांति के पक्षधर थे। शक काल पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो शक काल पर आधारित जो राष्ट्रीय पंचांग है वो आपका स्टार्ट हुआ था एडी 78, एडी 78। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। उदयगिरी के पत्थर में काटी गुफाएँ किस राज्य में स्थित हैं? तो उदयगिरी के पत्थर में जो काटी हुई गुफाएँ ये मध्य प्रदेश के राज्य में स्थित हैं। उदयगिरी मध्य प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर सी।
अमरी जो हड़प्पन सभ्यता का एक स्थल है किस प्रांत में स्थित है? तो अमरी ये स्थित है आपका सिंध में। ऑप्शन नंबर ए अमरी जो है ये सिंध में स्थित है। Option number A right answer है। 326 ईसा पूर्व उत्तर पश्चिम भारत में सिकंदर का अतिक्रमण इनमें से किसके शासनकाल में हुआ था? तो सिकंदर का अतिक्रमण नंद वंश के समय हुआ था। ऑप्शन नंबर बी नंद वंश राइट आंसर है। सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली का विधान किसने किया? सेना को नगद वेतन देने की प्रणाली का विधान ये अलाउद्दीन खिलजी ने स्टार्ट किया था। Option number C Alauddin Khilji right answer है। इनमें से किस अवधि में Lord William Bentinck governor general थे? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ये आपके 1828 से 1835 की बात है। इस समय लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो थे गवर्नर जनरल थे। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जो था ये आपका किस वर्ष पारित किया गया था? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार ये 1919 ईस्वी में पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1919 ईस्वी में पारित किया गया था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। निम्नलिखित में से सही अनुक्रम कौन सा है? तो मुगल साम्राज्य की बात हो रही है, तो सबसे पहले आए थे बाबर, बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ठीक है। डैश में शाहजहां मुगल सिंहासन पर बैठा था, तो शाहजहां बैठा बैठा था मुगल सिंहासन पर 1628 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए 1628 ईस्वी राइट आंसर है। गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक हैं चंद्रगुप्त प्रथम। ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त प्रथम राइट आंसर है। प्लासी युद्ध के समय बंगाल के नवाब कौन थे? जब प्लासी का युद्ध हुआ था उस समय बंगाल के नवाब थे Sirajuddaula. Option number A Sirajuddaula Bengal के नवाब थे प्लासी के युद्ध के समय। किसके शासनकाल में इब्ने बतूता भारत आया था? तो इब्ने बतूता भारत आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। Option number D Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल में इब्ने बतूता भारत आया था। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह निम्न में से किससे संबंधित है? तो गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह तीन कठिया पद्धति से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए तीन कठिया पद्धति राइट आंसर है। अशोक का शिलालेख किस भाषा में लिखा गया था? तो अशोक का शिलालेख ये ब्राह्मी भाषा में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर भी ब्राह्मी भाषा राइट आंसर है। चार आर्य सत्य किसका साहित्य है? तो चार आर्य सत्य ये बौद्ध धर्म का साहित्य है। ऑप्शन नंबर ए बौद्ध धर्म राइट आंसर है। बाणभट्ट किन के दरबारी लेखा कवि थे? तो बाणभट्ट जी ये हर्षवर्धन के दरबारी लेखा कवि थे। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएंगे कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, एक बदरुद्दीन तैयब जी और दूसरा आगा खां। इन दोनों में से ए और बी में से कोई एक सही है, कमेंट करके आंसर देने की कोशिश कीजिए। गलत भी होगा तो मैं आपको बता दूंगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। जिसको भी पीडीएफ चाहिए नीचे दिए नंबर संपर्क कर लें। रोज सुबह छह बजे और शाम को छह बजे वीडियो मिलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।